नमस्कार दोस्तों, वीकेंड पर वैसे तो सबके अलग अलग प्लान होते हैं, लेकिन मेरा जो वीकेंड का फिक्स रूटीन है, उनमें से एक है वेजिटेबल शॉपिंग और वेजिटेबल स्टोरेज। यानी कि वेजिटेबल शॉपिंग तो होती ही है सैटरडे को, लेकिन उससे भी ज़्यादा बड़ा काम रहता है वेजिटेबल्स को, स्पेशली ग्रीन वेजिटेबल्स को अच्छे से स्टोर करके रखना, जिससे कि वो आने वाले वीक के लिए पूरी तरीके से सुरक्षित रहें। तो ये कुछ ऐसी वेजिटेबल्स हैं जो कई बारी एक जैसी आ जाती हैं और उनको पूरे वीक तक मुझे अच्छे से स्टोर करके रखना होता है। तो सबसे पहले ग्रीन मटर जो होती है ना, ग्रीन पीस, उसको तो हमेशा ही मैं जिस दिन ही आती है ना उसी दिन मैं पील करके और सारी एक साथ हो जाती हैं, तो हफ्ते का काम जो है वो आसान हो जाता है। जिस टाइम आती हैं उसी टाइम अगर हैंड टू हैंड कर दो ना तो वो अच्छे से पूरे हफ्ते तक यूज़ की जा सकती हैं। तो इनको तो मैं अच्छे से पील कर दिया और एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके मैं फ्रिज में रख देती हूँ। इसके अलावा जो धनिया है, धनिया पत्ती को एक हफ्ते तक अच्छे से स्टोर करने के लिए इस तरीके के प्लास्टिक के कंटेनर है मेरे पास। इसके अंदर ना एक जाली लगी रहती है जो कि एक्स्ट्रा पानी या मॉइस्चर को नीचे रखती है। उसके ऊपर मैंने दो नैपकिन लगा दी, धनिया रख दिया, ऊपर से एक और नैपकिन लगा दी, तो ये फ्रेश रहता है। अब अच्छा देखिए, दो तरह की अगर ग्रीन वेजिटेबल एक साथ ही आ जाएं तो उनमें से मैं एक को इस तरीके से स्टोर कर देती हूँ। जैसे कि ये पालक है मेरे पास, इस पालक को मैं स्टोर कर रही हूँ। तो इसके लिए मैंने पालक को साफ़ करके अच्छे से चॉप कर लिया है और वॉश कर लिया है दो से तीन बार। और अब मैं एक पतीले में थोड़ा सा पानी डालूंगी और डालूंगी हल्का सा एक आधा चम्मच शुगर और थोड़ा सा नमक। ये डाल करके हल्का सा मैं ब्लांच कर लूँगी। ऐसा करने से इसके अंदर क्या होता है ना, ग्रीन कलर इसका जाता नहीं है, अच्छा बना रहता है, यानी कि अच्छा ग्रीन कलर तीन चार दिन तक रहता है। हल्का सा ही ब्लांच करूँगी लगभग पाँच से सात मिनट के लिए और उसके बाद में इसके अंदर डायरेक्ट ठंडा पानी, बिल्कुल चिल्ड वाटर जो होता है ना, वो डाल देती हूँ मैं। तो ऐसा करने से क्या होता है, उसका जो कुकिंग प्रोसेस है वो वहीं पर रुक जाता है। और जब ये ठंडा हो गया तो इसको मैं प्योरे बना करके, मतलब थिक, इसके अंदर का जो पानी है ना उसको तो निकाल करके अलग कर लूँगी। जो पालक का पत्ते हैं उसको मैं ग्रेवी बना करके इस तरीके से रख लेती हूँ। अब इस ग्रेवी से दो तीन चीज़ें बनाई जा सकती हैं और इस पानी को मैं as a vegetable stock use कर लेती हूँ। सूप बनाने में, आटा गूंदने में या वेजिटेबल वगैरह में यूज़ कर लेती हूँ। तो दोनों ही चीज़ों का पोषण हमें मिल जाता है।
वेजिटेबल जल्दी ख़राब होती है उसको मैं पहले बनाती हूँ। जैसे कि ये स्प्रिंग अनियन है, ये बहुत ज़्यादा दिन तक नहीं रुक सकते, तो इनको मैं आज बनाऊंगी। और ये ग्रेवी पालक है या पालक पनीर बनाना है या फिर आपको पालक का पराठा वगैरह बनाना है, उसके लिए ये ग्रेवी जो है ये आप दो तीन दिन तक भी यूज़ कर सकते हो।
तो इस इस तरह से ना मैं स्टोर कर देती हूँ इन चीज़ों को।
अगर स्प्रिंग अनियन को स्टोर करना है तो ये ज़्यादा से ज़्यादा दो दिन तक चल जाती है। इसको मैं क्या करती हूँ हल्का हल्का चॉप करके इस तरीके से पूरा अच्छे से चॉप कर दिया और इसके बाद में इसे किसी भी बैग में एयर टाइट कंटेनर में नहीं रखती हूँ, जालीदार कंटेनर में रखती हूँ, उसके नीचे भी नैपकिन लगाती हूँ और ऊपर भी नैपकिन लगाती हूँ। तो इससे ये दो दिन तक अच्छे से चल जाती है, लेकिन हाँ इसको वॉश नहीं करना है। वॉश मैं उसी समय करती हूँ जिस टाइम मुझे कुक करना है। उसे एक घंटे पहले वॉश करके निकल रख देती हूँ तो इसका एक्स्ट्रा पानी जो है ना वो निकल जाता है। तो इस तरीके से अगर एक ही वीक में दो तीन ग्रीन वेजिटेबल आ जाती हैं तो मैं इस तरीके से यूज़ कर लेती हूँ जिससे कि वो वन वीक तक अच्छे से चल पड़े। स्टोर करने वाली थी वो तो मैंने कर दी। उसके बाद मैं आपको छत पर लेकर के आई हूँ बड़े दिनों बाद।
आप में से काफ़ी सारे फ्रेंड के मेरे पास ना लगातार बैक टू बैक काफ़ी दिनों से कमेंट आ रहे थे कि अब मैं ना स्टिचिंग वीडियो आप सबके साथ में शेयर नहीं कर रही हूँ। तो मुझे भी एक चीज़ की ज़रूरत थी जो मैं आज बनाने वाली हूँ। आप सबको स्टिचिंग वीडियो देखने के लिए मिल जाएगा और मैं बना रही हूँ आज एक क्विल्ट कवर जो कि डबल बेड का रहेगा और रिवर्सिबल रहेगा। तो ये ना मैं पहले तो मैंने ऑनलाइन मंगाया था, आप सबके साथ में शॉर्ट्स भी शेयर किया था, लेकिन वो ना अच्छा नहीं आया, जो साइज़ में छोटा था और उसकी कपड़े की कलर जो था ना वो बिल्कुल एग्जैक्ट वो नहीं था जो मुझे चाहिए था। तो अभी मैं सोच रही थी कि उसके लिए ना फैब्रिक खरीद करके लेकर के आऊँ मार्केट से, लेकिन फिर मुझे याद आया मेरी एक बहुत अच्छी बेडशीट है जो कि काफ़ी मजबूत है और बहुत सुंदर बेडशीट है, तो उससे मैं एग्जैक्ट डबल बेड का अपने क्विल्ट के बराबर का क्विल्ट कवर बना लूंगी और रिवर्सिबल बनाऊंगी, जिसमें कि आगे के साइड से कुछ और रहेगा और पीछे के साइड से कुछ और रहेगा। वैसे तो बहुत सिंपल है, मैं आप सबके साथ में कई बार शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन चूंकि आप सबकी डिमांड है तो मैंने सोचा चलो बनाते हैं। मैं लेकर के आई ऊपर से ये बेडशीट निकाल करके, और ये है बिल्कुल मेरी ये वाली पिंक बेडशीट के कलर के मैचिंग हो जाएगी और ये देखने में सुंदर भी लगेगा। तो ये है वो बेडशीट। तो पहले तो मैं इसको ना मेजर करके देखूंगी, अगर एग्जैक्ट इसके बराबर का है तभी बनाऊंगी, अदरवाइज तो फिर ये प्रोजेक्ट आगे के लिए पोस्टपोन हो जाएगा। लेकिन हाँ, मुझे अब बनाना है एक कवर, तो चलो देखते हैं इसको नाप करके।
यहाँ पर मैं जो बेडशीट का यूज़ कर रही हूँ वो भी मेरे रूम को कॉम्प्लीमेंट करती हुई ही है। तो इसको मैं क्या कर रही हूँ, अपने क्विल्ट कवर के बराबर का नाप करके देख रही हूँ। मैंने दोनों ही साइड से नाप करके देखा, लंबाई और चौड़ाई जितनी चाहिए थी उतनी ही बेडशीट की है, यानी कि जितना बड़ा क्विल्ट कवर है ना उतनी ही बड़ी मेरी बेडशीट है। अगर मेरा क्विल्ट कवर थोड़ा छोटा होता या मेरी बेडशीट थोड़ी छोटी होती, क्विल्ट कवर बड़ा था, तो मैं क्या करती, कोई और तीसरे कलर का कपड़ा लेकर के उसमें जॉइंट लगाती चारों तरफ से। लेकिन मेरी ये जो बेडशीट थी वो बिल्कुल बराबर ही थी।
तो इसी से मैच करती हुई मैंने एक और बेडशीट ली है, जो कि अगेन इस तरीके की है। इसमें ना पिंक कलर और वाइट कलर, साथ ही पर्पल कलर के हल्के हल्के फ्लावर पड़े हुए हैं। बाद में मैं आपको पास से दिखा दूँगी। तो सीधे वाले जो दो, दोनों पोर्शन थे उनको तो रख दिया मैंने अंदर, यानी कि बेडशीट के जो प्रिंटेड पार्ट हैं, जो बिल्कुल जिसको जिस साइड में हम बिछाते हैं, उन दोनों को मैंने अंदर कर दिया है और इसको बस तीन तरफ से मुझे सिल देना है। चौथी तरफ से मैं ना किनारे किनारे थोड़ा थोड़ा सिलूँगी और बीच का पोर्शन जो रहेगा उसको मैं छोड़ दूँगी। तो बस इसको, ये जो फ्रिंजेस थे ना, इनको भी मैंने निकाला नहीं है, क्योंकि कट करके तो कोई फ़ायदा नहीं था और इससे लेंथ भी कम हो सकती थी, तो मैंने फ्रिंजेस को कट कर नहीं किया है, अंदर के साइड में ले लिया है। बाहर के साइड में अगर मैं रखती तो फिर वो पता चलता कि ये बेडशीट है, इसीलिए मैंने अंदर की साइड में ले लिया। और अब तीन तरफ से सिलने के बाद में चौथी तरफ से दोनों साइड से मैंने थोड़ा थोड़ा सा सिला था। अब मैं कर रही हूँ इसको सीधा, और सीधा करने के बाद में पहले क्विल्ट को इसके अंदर डाल देती हूँ। ये रेड वाला जो कवर है इसको निकाल दूँगी और ये वाला कवर चढ़ा करके देखती हूँ, बिल्कुल एग्जैक्ट आ रहा है तो ठीक है, अदरवाइज़ फिर मुझे अंदर की साइड में थोड़ा बहुत फोल्ड करना पड़ेगा। लेकिन जब मैंने कवर चढ़ाया तो ये बिल्कुल एग्जैक्ट उसी के बराबर का था।
को चढ़ा दिया है और कितना अच्छे से बिल्कुल परफेक्ट बिल्कुल फिनिश आई है और परफेक्ट शेप आई है। इस ये वाली जो बेडशीट थी ना, ये थोड़ी सी लंबी थी, इसको मैंने इस तरीके से फोल्ड कर दिया अंदर के साइड में, है ना। और इसकी जो फ्रिंजेस थी उसको भी मैंने इस वाली को भी अंदर के साइड में कर दिया और ये वाली जो है इसको मुझे ना हाथ से सिलना पड़ेगा इतना। अभी देखिए इतना मैंने इधर से फोल्ड किया था और इतना ही मैंने इधर से फोल्ड किया था। इतना ना चाहे तो इसके अंदर जिप भी लगा सकते हैं, मेरे पास जिप नहीं थी तो मैं ना इसको हाथ से स्टिच करूंगी।
क्विल्ट कवर का फाइनल लुक तो मैं आपको बाद में दिखाऊंगी, लेकिन उससे पहले आप सबके साथ में शेयर कर रही हूँ वेजिटेबल क्लियर सूप, जो कि हम बना रहे विंटर स्पेशल और बनाऊंगी जो हमारा पालक का स्टॉक बचा था उससे। उसके लिए मैंने लिए हैं, देखिए यहाँ पर लिए हैं मैंने आधा कप के करीबन फ्रोज़न कॉर्न, एक छोटी कटोरी पनीर, ये गार्लिक है जिसको मैंने क्रश कर लिया है, ये स्प्रिंग अनियन है, एक गाजर को मैंने छोटा सा छोटा छोटा चॉप कर लिया है, ये हरे धनिए की चटनी है, पालक का स्टॉक है और मैंने मशरूम लिए हैं एक कटोरी भर के। तो मैं क्या कर रही हूँ, एक पैन में मैंने लिया है बटर और बटर को बिल्कुल लो फ्लेम पर मैं मेल्ट कर लूँगी और उसके बाद में इसके अंदर डालूँगी एक कप एक चम्मच के करीबन मैदा। आप मैदा ना डालना चाहें तो ओट्स जो होते हैं, ओट्स को हल्का सा रोस्ट कीजिए और उसका पाउडर बना करके एक चम्मच ओट्स का पाउडर भी ले सकते हैं। रोस्ट करके उसका पाउडर बना लीजिए और उसको ले सकते हैं। मेरे पास मैदा थी और मैं थोड़ा जल्दी जल्दी वाला काम करना चाह रही थी तो मैंने ये किया है। अगर आप ये भी ना करना चाहें तो आप कॉर्नफ्लावर भी ले सकते हैं, लेकिन मैं कॉर्नफ्लावर नहीं यूज़ करना चाहती।
इसको थोड़ा हेल्दी रखना चाहती हूँ, इस करके ये कर रही हूँ। तो मैंने मैदा को हल्का सा भून लिया है, एक ही चम्मच चाहिए था। उसको भूनने के बाद में मैंने ये गार्लिक जो था इसको भी हल्का सा गोल्डन ब्राउन कर दूँगी और उसके साथ में डालूँगी मैं थोड़ी सी अपनी वेजिटेबल्स जो थी। इसमें सबसे पहले डाली है मैंने स्प्रिंग अनियन, हल्का सा एक ही दो मिनट इसको मैं सौटे करूँगी और उसके बाद में एक एक करके बाकी की अपनी वेजिटेबल्स भी डाल दूँगी। तो सबसे पहले स्प्रिंग अनियन, फिर उसके बाद में मैंने डाले हैं मशरूम, मशरूम के बाद में मैं डाल दूँगी अपनी कैरेट्स। और इसको डालने के बाद में मैंने डाल दिया है थोड़ा सा नमक और कॉर्न्स को भी डाल दिया है और हल्का सा एक से दो मिनट तक मैं इसको फ्राई करूँगी और बाद में मैंने डाल दिया है अपना जो पालक का स्टॉक जो था उसको। इसको डालने के बाद में अगर आप थोड़ा और पतला रखना चाहें सूप को तो वो थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। मेरे पास पालक का स्टॉक था, थोड़ा मैंने वो डाला, थोड़ा सा पानी डाल दिया। अब ये जब एक अच्छे से बॉईल आ गया तब मैंने इसमें डाला है लगभग आधा चम्मच के करीबन चाट मसाला और आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने लिया है ब्लैक पेपर पाउडर, तो ये डाला है। और सॉल्ट भी आप डाल सकते हैं थोड़ा सा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि हमने इसको फ्राई करते समय भी सॉल्ट का यूज़ किया था तो इसलिए सॉल्ट ज़रा देख करके डालना है। तो ये तीनों चीज़ें डालने के बाद में जब ये अच्छे से बॉईल हो गया और मेरी सब्जियां गल गई हैं तब मैंने डाला है इसके अंदर क्यूब किए हुए छोटे छोटे से क्यूब जो हमने किए थे पनीर के, वो भी मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं। अब इसको अच्छे से हम पहले मिक्स करेंगे और डाल देंगे अपनी चटनी। दो बॉईल और आने देंगे और उसके बाद में हरे धनिया पत्ता से गार्निश करके हम गर्मा गर्म सूप को सर्व करेंगे। ये बिल्कुल इतना टेस्टी सूप है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। और अगर आप ट्राई सिटी से हैं तो आपको पता रहेगा थर्टी टू सेक्टर में एक ना कॉर्नर पर सूप वाला बैठता है, तो उसके पास जो सूप मिलता है ना, इस सेम वही टेस्ट था और इतना टेस्टी था। मैं इसका आपको फीडबैक या रिव्यू अभी हैंड टू हैंड दिलवा देती हूँ किस तरीके का है, क्योंकि मैं तो अपने कुकिंग में लग गई थी। अन्वेषा ने अपनी दादी का और अपना इंटरव्यू दिया है, वो दिखाती हूँ आपको आगे। फ़िलहाल आप ये सूप देखिए, इस तरीके का होता है, ये क्लियर है, यानी कि इसके अंदर से जो भी हमने वेजिटेबल वगैरह डाली हैं वो सभी दिख रही हैं अच्छे से, और टेस्टी भी बहुत है, हेल्दी भी बहुत है।
लगा आपको सूप?
बहुत बढ़िया सूप, फर्स्ट क्लास,
मार्केट जैसा लग रहा है? मार्केट जैसा लग रहा है, मार्केट जैसा।
मार्केट से भी अच्छा।
अरे हाँ।
मार्केट में तो वो रंग डाल देते हैं, लाल रंग डाल देते हैं, मसाले डाल देते हैं।
हम्म, सही बात है।
घर का तो घर का ही होता ना।
सही बात है। हाँ, तो आपको ओवरऑल कितना देते हो आप? टेन दस में से कितने देते हो? मार्क्स कितने देते हो दस में से?
मैं टेन में से नाइन दूंगी।
अरे वाह, एक मार्क्स क्यों काटा? एक मार्क क्यों काटा?
क्यों काटा?
हाँ।
हाँ, क्योंकि मैंने मैंने इसलिए काटा कि लोग विश्वास करें कि भाई ठीक दिया इन्होंने।
<laughs>
टेन पे टेन देना तो कहेंगे तो बेवकूफ़ बना रहे हैं हमें, इसलिए।
हाँ।
अच्छा।
इसलिए मैंने एक एक काट दिया नंबर।
ठीक है ठीक है। ओके थैंक यू
इसलिए हाँ। वैसे तो टेन के मुकाबले में था तो फिर भी लोग ये ना कहना कि अपने घर की वो ज़्यादा तारीफ़ हो रही है, इसलिए मैंने एक नंबर काटा।
हाँ। हाँ सही बात है। Okay thank you thank you.
<laughs> तो ये आपने देख लिया मम्मी का ऑनेस्ट रिव्यू। मम्मी जो है थोड़ी कॉमेडियन भी है, बहुत हँसी मजाक करती है। मम्मी घर पे रहती है ना तो ऐसा लगता है कि घर में मतलब रौनक सी रहती है, क्योंकि मम्मी ना बातों में लगाए रखती हैं। और मैं कुकिंग के बाद में वापस से आ गई अपने रूम में, इसको स्टिच करना था मुझे।
दोस्तों सूप तो बहुत अच्छा बना था, आप जरूर ट्राई करके देखिएगा। वेजिटेबल क्लियर सूप था ये और हेल्दी भी बहुत है, आप डेली इसको पी सकते हैं। मैंने आने के बाद में अपने किचन का काम निपटाया और उसके बाद में मैंने ये क्विल्ट का कवर यहाँ से जो खुला हुआ था ना उसको भी मैंने स्टिच कर दिया है और बिल्कुल अच्छे से तैयार हुआ है। और ये देखिए कि रिवर्सिबल है, इतना सुंदर लग रहा है, इतना मैचिंग लग रहा है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा है ये कि मैंने इसको बाजार से ना खरीदा हो, बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि बाजार से खरीदा है। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए इधर से तो ये इस तरीके का है और अगर मैं इसको पलटती हूँ तो पलटने के बाद में ना ये कुछ इस तरीके से लग रहा है। इस तरीके से भी हम इसको यूज कर सकते हैं और अगर एक डिजाइन देना है ना, पैटर्न देना है तो इस तरीके से कर सकते हैं। और मुझे ये पैटर्न इतना पसंद आ रहा है ना कि मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने ये पहले क्यों नहीं बनाई। और अब आपको ये रूम मैं दिखाती हूँ पास से, बिल्कुल इसका मैचिंग हो रहा है, इतना प्यारा लग रहा है कि मैं क्या ही बताऊं और बहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा है। एक टिप है एक्चुअली आप लोगों के लिए कि अगर आप इस तरीके से घर पर दो बेडशीट से बनाएं कोई भी क्विल्ट कवर, चाहे सिंगल बेड का चाहे डबल बेड का, तो कोशिश कीजिएगा कि दोनों बेडशीट जो हैं वो एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करती हुई होनी चाहिए। उनका फैब्रिक, उनकी जो थ्रेड काउंट है और उसका पैटर्न जो है वो एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करता हुआ होना। दोस्तों कैसा लगा ये क्विल्ट कवर मुझे बताइएगा जरूर, और अगर अच्छा लगा है ना, थोड़ा सा भी अच्छा लगा ये आइडिया, तो इस पर एक लाइक जरूर कीजिएगा। फिलहाल आज का वीडियो इतना ही था, उम्मीद करती हूँ आपने एंजॉय किया। कुछ भी अच्छा लगा तो लाइक जरूर करना। मैं आपसे जल्दी मिलूंगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। Till then be happy, be active, अपना ख्याल रखिए और मस्त रहिए। Bye bye.